अगर अपका सिम अपके अधार काद से नहीं जुड़ा हुआ तो जल्दी अपका सिम बंध हो जाएगा। इसलिए अपने मुबाइल को अधार से अवश्य जोड लें। आपके लिए अपने मुबाइल सिम को फरवरी 2018 तक अधार से वेरिफाई कराना जरूरी है। जब आप अपने सिम को अधार से जोड़ेंगे तो अपको ध्यान रखना होगा कि कहीं अपके साथ कोई फ्रॉड तो नहीं हो रहा। क्योंकि कई कमपनिया सिम वेरिफाई के नाम पर फ्रॉड कर रही है। उनिक आइडेंटिफिकेशन अथोरिटी ओफ इंडिया ने एटल को आधार बेस्ट सिम वेरिफिकेशन के लिए आए कस्टम की जानकारी के बिना कथित तोर पर पेमिंग बैंक अकाउंट खोलने के मामले में नोटिस भेजा है। नोटिस में कहा गया है कि यह नियमों का उलंगन है और इस मामले में कमपनी पर पेनल्टी भी लगाई जा सकती है। आपको बता दे कि सिम को आधार डाटा से वेरिफाई करने के लिए आपको टेलेकॉम कमपनियों के सेंटर जाना होगा। वहां आपको अपना आधार नमबः बताना होगा। इसके बाद अपके नमबः पर ओटी पिएगा। जिसे डालने के बाद अपका नमबः वेरिफाई हो जाएगा। डेली ट्रेंडिंग म्यूस की रिपोर्ट सब्सक्राइब कीजिए डेली ट्रेंडिंग न्यूज चैनल को ऐसे ही लेटिस्ट और इंट्रेस्टिंग न्यूज के लिए